माई स्वीट होम और डेकॉर चानल पर आप सभी का स्वागत है फ्रेंट्स तो फ्रेंट्स आज बना लेंगे ब्रेक्फस्ट की बहुत ही इजी और टेस्टी रेसिपी जटपट से बन जाती है तो हम ले लेंगे एक बोल थोड़ा सा चोड़ा मोवाला ले लेंगे जिससे हमको ब्रेड इसमें डिप करने में आसानी हो और ले अब मैं इसमें डाल लूँगी दो अंडे और एक अंड़ा तो ये हो गए पूरे तो अब हम इसको थोड़ा सा कर लेते हैं भी बहुत ही हल्दी ब्रेक्फस्ट है फ्रेंज और ज्यादा टाइम भी नहीं लगता जट्टत से हम बना सकते हैं सुबह के टाइम या इवनिंग टाइम स्नाक्स के टाइम भी हम इसको थंजिओं कर सकते हैं तो अब हो गया है हमारा एक बीट अब हम इसमें आठ कर लेंगे स्वादन उसार नमक दाल लेंगे हम चुटकी भर ब्लाक पेपर पाउडर ब्लाक पेपर से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और हम डाल देंगे इसमें टर्मरिक थोड़ा सा और डाल देंगे यह आप्शनल है टर्मरिक और रह चिली अपने अनुसार डाल सकते हैं आपको जितना पसंद है अतना डाल सकते हैं सारी चीज़ों को कर लेंगे वेस कच्छे से अब हम इसमें हैट कर लेंगे मिल्क मिल्क यहां पर ले लिया है मैंने एक टेबल स्पून के गरीड परी तरीके से बनाते हैं फ्रेंज इस रेसिपी को तो हो गया है अच्छी तरीके से मिक्स तो देखे फ्रेंज हमारा एकका मिक्षर एकदम तयार है तो चलिए अब हम ग्यास पर तवा रख लेते हैं अब हम अब हम अब हम इस पर आप्लाई कर लेंगे घी तो फ्रेंच टोस्ट हम घी या बटर में बना लेंगे तो ज्यादा टेस्टी भी लगता और हल्दी भी होता है तो अब हम क्या करेंगे तवा हमारा अच्छी तरीके से गरम हो चुका है अब हम इसको डिप कर लेंगे में ब्रेट स्लाइस को और डाल लेंगे इस पर फटा-फट से बनने वाली रेसिपी है आप भी जरूर इसको ट्राइ करना तो हम थोड़ा साइज पर और साइज में घी याद कर लेंगे और एक साइज से अच्छी तरीके से ये तक जाएगा तो इसको हम दीरे से दूसरी हो इसको पता लेंगे तो देखिए फ्रेंज हम इसको इसको इसकरिके से डिवाइड कर लेंगे नाइफ से बहुत अच्छे से डिवाइड हो चुका है ये कितना टेस्टी ये डिलेशियस लग रहा है तो फ्रेंज देखिए तयार है healthy and tasty breakfast आप भी जरूर इसको try करना और कैसा लगा मुझे जरूर बताना फ्रेंज दो से तीन मिनट में जटपट से बन जाता है तो फ्रेंज अगर आपको ये recipe मेरी पसंद आई है तो लाइक कर देना प्लीज और मेरा वीडियो प्लीज प्लीज फुल वाच कीजिएगा और मेरे नए फ्रेंज जरूर मेरी वीडियो को देखना और सब्सक्राइब करना मेरे चानल को और साइड में जो बेल बटन है उसे जरूर हिट कर देना ताकि मेरी हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और सबसे पहले आप मेरे वीडियो को एंजोई कर सके तो फ्रेंज मिलते हैं अगले recipe के साथ तब तक के लिए stay healthy, eat healthy, bye bye